जय माता दी, ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, शरदीय नवरात्रों में बहुत ही अच्छे योग बने हुए हैं। इस बार शरदीय नवरात्रि में आठ राशियां बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। भगवान शिव की कृपा से, माता दुर्गा की कृपा से इन आठ राशियों को पुत्र और धन का लाभ मिलेगा। साथ ही ये राशियां प्रत्येक कार्य में सफलता हासिल करेंगी। दोस्तों, सबसे पहली जो राशि है वह है मेष राशि। मेष राशि वाले प्रतिदिन सूर्यदेव को अर्घ दें, क्योंकि मेष राशि में जब सूर्यदेव का आगमन होता है तो बहुत अच्छा योग बनता है। मेष राशि वाले प्रतिदिन भगवान सूर्यदेव को अर्घ दें और साथ ही भगवान शिव की प्रतिदिन पूजा करनी है। देवगुरु बृहस्पति की शुभ दृष्टि, सूर्यदेव की शुभ दृष्टि आपको बेहद ही भाग्यशाली व्यक्ति बनाएगी। स्त्री और पुरुष दोनों के हिसाब से यह राशि बेहद ही भाग्यशाली है। स्त्री या पुरुष या बच्चे जिसके भी नाम से ये राशि बनती है उनको विशेष लाभ मिलेगा। प्रतिदिन सूर्यदेव को अर्घ देना और हनुमान जी की पूजा करना मेष राशि वालों के लिए बहुत ही अच्छा है। दूसरी जो राशि है वह है वृषभ राशि। बहुत ही अच्छी और भाग्यशाली रहने वाली है, इनको भी विशेष लाभ मिलेगा और यह नवरात्रि इनके लिए बेहद ही शुभ रहने वाली है। मान सम्मान बढ़ेगा, परिवार में खुशी का माहौल रहेगा, साथ ही संतान का योग और फैमिली में खुशियां आएंगी। दोस्तों, तीसरी जो राशि है वह सिंह राशि, जो बेहद ही भाग्यशाली और लकी रहने वाली है। इस राशि वालों को विशेष सफलता मिलेगी, मान सम्मान बढ़ेगा, संतान का योग बनेगा, धन का योग बनेगा, वाहन आदि का सुख प्राप्त होगा, भूमि जायदाद का आदि का भी सुख आपको प्राप्त होगा। अगली जो राशि है वह कन्या राशि, जो बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली है और यह चौथी भाग्यशाली राशि है। कन्या राशि के बाद में वृश्चिक राशि पांचवी भाग्यशाली राशियों में से है। इस राशि को विशेष लाभ मिलेगा। इस राशि वालों को संतान का सुख मिलेगा, साथ ही मित्रों का सहयोग और पैतृक संपत्ति से भी लाभ मिलेगा। कर्ज से मुक्ति मिलेगी, गया हुआ पैसा वापस आएगा, स्वास्थ्य में सुधार होगा। अगली जो राशि है वह है धनु राशि, जो बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली है। धनु राशि के बाद में मकर राशि और फिर मीन राशि। दोस्तों, ये आठ राशियां हैं जो नवरात्रों में बेहद ही शुभ रहने वाली हैं। आठों राशि वाले प्रतिदिन भगवान शिव का अभिषेक करें। कर्म करने से भाग्य बदल जाता है, उपाय करने से कुंडली के दोष दूर हो जाते हैं और अशुभ दृष्टियां दूर हो जाती हैं। जो व्यक्ति भगवान शिव की पूजा करते हैं उनके जीवन में आ रहे सारे दुख दूर हो जाते हैं, भगवान का आशीर्वाद प्राप्त होता है, पुत्र धन की कामना उनकी पूर्ण होती है। साथ ही माता दुर्गा और माता पार्वती आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी करेंगी। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। आपकी हर।